हे गाईज वेलकाम बैक पोर ओन यूटूब चैनल से विल टेकनिकल तो दोस्तों आप लोगों इने एक चीज़ जरू नोटिस कियोगी कि जो रेड ब्रिक हम लोग अपने कंस्ट्रक्शन वर्क के यूज में लाते हैं तो यूज करने से पहले उसे पानी से अच्छे तरीके स भिंगाया जाता है या फिर पानी में डिबो कर रखा जाता है तो भाई उसके पीछे का साइंटेफिक रीजन क्या है और मैं आपको बता दूं कि यह इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना कि अगर आप यह मिस करते हो तो फिर इसका डिसाइडवांटेज बहुत सरा निक को सब्सक्राइब करो बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करो इससे आप कमाने में तो सब देख हमेशे समस्पहले मिलते रहेंगे चलिए वीडियो को कंटीन्यू करते है तो दोस्तों अब हम लोग समझते है कि इसके पीछे का कारण क्या है तो दोस्तों जो रेड़ ब्रिक ह को पन्दरा परसंट तक पानी को सोक लेता है अगर वह से जादा असको अबसाप कर रहा है तो इसका मतलब यह हो जाता है कि प्रिक ओलिटी अच्छी नहीं है आपको अपने वरक में इसको यूज में नहीं लाना चाहिए दूसरा क्या है कि जो हमारा मोतार तयार होता है उस इसमें सांड होता है सेमेंट उसमें पानी डालकर उसका मिक्ष्र तब्यार कर लेंच तो वहां पर आपको मालम होगा कि籁क तइयार हुआ है उसको उस्ट्राइंथ गेन करना है भॉ तनल टो यहीं नहीं होता है ठीरे-ठीरे इसलिए किया जाता है कि आपका है जो हाइडरेशन प्रोसेस है ना वो कंटीनियूर है सो दोस्तो होगा यह अब कि अगर आपने ड्राइब बिक को यूज किया उसको अच्छे से भिगोया नहीं तो उसकी टेंडेंसी है वाटर को अब्जॉफ करना तो वो वाटर अब्जॉफ कहां से करने वाला है आपके मसाले से मतलब आपने जो मुटाया तगयार किया ना वो उससे क्या करेगा पूरी नमी को सोक लेगा अब हाइडरेशन प्रोसेस के लिए मैंने आपको बोला कि मॉश्चर रहना ज़रूरी है अब वहाँ पे मॉश्चर नहीं है दोस्तों दूसरों सबसे important reason है वह है efflorecion effect efflorecion effect में क्या होता है कि पूरी दिवारों पे white patches आ जाते हैं जैसे आइस इमेज में देख सबके हो पूरी दिवारों पे क्या हो गया white patches आ गए और यह होता इसलिए है क्युकि हमारा जो red brick वह मिटी से तयार के जाता है और उस मिट्टी में white crystalline salt present होते हैं जिसके वज़ाज से आपको अपने दिवारों पे ये effect देखने को मिलता है अगर आप ito की अच्छी से तराई करोगे तो होगा ये कि ये crystalline material है ना salt जो है आपके पास उसमें जितने compound होते हैं तो उससे बहुत सरे compound हैसे हैं जो पानी में घूलन seal होते हैं मतलब soluble होते हैं तो अगर आप पानी में उसको अच्छे से डूबो कर रखोगो ito को तो बहुत सारे compound तो वैसे भी क्यों होंगे कि पानी में घूल जाएंगे जिसकी वज़ासे आपको ये effect है ना वो देखने को बहुत कम मिलेगा और ये बहुत हर्त तक minimize भी हो जाता है और दोस्तो साथ साथ आपको एक और additional advantage ये मिलता है कि brick की surface के उपर में जो dirt impurities present है ना वो तराई करने के वज़ए से वहाँ से remove हो जाता है तो ये भी एक अच्छी चीज़ है तो यहाँ पे मैंने सारे topic clear कर दिये सारे points लग दिये कि E2 की तरही करना क्यों बहुत ज़्यादा जरूरी है तो hope आप इस video को देखने के बाद कभी भी अगर red brick को construction work में यूज में लाते हो तो आप उसके तरही बहुत अच्छे तरीके से करने वाले हो तो वीडियो होता है यहाँ पर end अगर आपको स्टिंग कोई confusion है कोई doubt है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो otherwise अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्ते के साथ शेयर करो थैंक्यू